हेलो प्यारे बच्चों बच्चों कैसे हैं आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। बच्चों आज की इस वीडियो में हम क्लास फर्स्ट के सब्जेक्ट मैथमेटिक्स के वीक नंबर 23 की worksheet को सॉल्व करेंगे, जो कि नॉर्थ दिल्ली म्यूनसिपल कॉरपोरेशन के द्वारा दी गई है। बच्चों आपकी इस worksheet का टॉपिक है measurement with non standard units. तो वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो शुरू करते हैं। Non standard units used in this worksheets. तो कौन कौन सी है non standard units? Hand span, foot span and pencil. It's mean हाथ के द्वारा नापना, पैरों के द्वारा नापना और पेंसिल के द्वारा। अब क्वेश्चन है measure your table with the help of a pencil. एक पेंसिल की सहायता से आप अपनी टेबल की लंबाई को नापेंगे। तो बच्चों जैसे कि इस टेबल की लंबाई कितनी है? My table is seven pencils long. मेरे टेबल की लंबाई सात पेंसिल की है। तो बच्चों आप भी घर पर अपने टेबल की लंबाई को नाप कर लिखेंगे कि वह कितनी पेंसिल लंबी है। नेक्स्ट है measure your book using your hand. बच्चों अब आप अपने हैंड यानी कि बालिश्त का यूज़ करके बुक की चौड़ाई को मापेंगे। तो बच्चों अब आप अपने हैंड का यूज़ करके इस बुक को मापेंगे। तो बच्चों जैसे कि ये बुक जो है कितनी चौड़ी है? My book is hands span wide. मेरी जो किताब है वो दो बालिश्त चौड़ी है। तो यहाँ पर बच्चों टू है। तो यहाँ पर आप जो है अपनी बुक को नाप कर लिखेंगे। नेक्स्ट है measure any carpet at your home using your foot. बच्चों आप अपने पैरों का यूज़ करके अपने घर पर किसी भी कारपेट की लंबाई को मापेंगे। तो बच्चों जैसे कि यहाँ पर है carpet is foot long. Carpet जो है कालीन कितने पैर लंबा है? तो बच्चों ये है एटीन फुट लॉन्ग। तो बच्चों आप अपने कारपेट की लंबाई को लिखेंगे। नेक्स्ट है measure your bed using your foot. अपने पैरों के द्वारा अपने बेड को नाप कर लिखेंगे। तो बच्चों यहाँ पर है my bed is foot long. मेरा बेड, ये जो बेड है बच्चों कितने फुट लॉन्ग है? पंद्रह पाँव। It means यहाँ लिखेंगे फिफ्टीन फुट लॉन्ग। नेक्स्ट है measure the width of fridge with your hands. बच्चों आप अपने हाथों के द्वारा अपने बालिश्त के द्वारा फ्रिज की चौड़ाई को माप कर लिखेंगे। तो बच्चों आप किस तरीके से मापेंगे? इस तरीके से देख सकते हैं यहाँ। The fridge is hands span wide. ये फ्रिज जो है छः हाथ छः बालिश्त चौड़ा है। तो बच्चों आप अपने फ्रिज की चौड़ाई को लिखेंगे। नेक्स्ट है measure the height of any bucket. किसी भी बाल्टी की हाइट ऊंचाई को नापें विद your hands span, अपने बालिश्त के द्वारा, अपने हाथ के द्वारा। The bucket's height is hands. इस बाल्टी की जो हाइट है वो कितने हैंड है? फोर हैंड्स। तो बच्चे यहाँ लिखेंगे फोर। आप अपनी बाल्टी की ऊंचाई को नाप कर लिखेंगे यहाँ। नेक्स्ट है measure the width of your T shirt with a pencil. बच्चों यहाँ पर आप पेंसिल की सहायता से अपनी टी शर्ट की चौड़ाई को माप कर लिखेंगे। जैसे कि यहाँ पर बच्चों ये है T shirt is pencils wide. ये टी शर्ट कितनी पेंसिल्स चौड़ी है? तो बच्चों टू, यहाँ पर टू लिखा हुआ है। आप बच्चों अपनी टी शर्ट्स को माप कर लिखेंगे। अब नेक्स्ट है Try to estimate and tell which non standard unit is longest in size. बच्चों यहाँ पर अनुमान लगाकर बताना है कि इनमें से कौन सी नॉन स्टैंडर्ड यूनिट जो है साइज में सबसे लंबी है। Write the answer in the form of A, B और C in the empty box. और बच्चों अपने आंसर को आप इस खाली बॉक्स में ए, बी और सी के रूप में लिखेंगे। तो यहाँ पर बच्चों ऑप्शन है हैंड स्पैन, पेंसिल और फुट स्पैन। तो बच्चों longest non standard unit in size is B, it means pencil जो है सबसे लॉन्गेस्ट है। अब है बच्चों life skill picnic planning. School has decided to take children to zoo for a one day picnic. School ने बच्चों को एक दिन के लिए चिड़ियाघर ले जाने का निश्चय किया है। सो इसीलिए a group of class children has decided to bring rupees fifty. इसीलिए एक क्लास के बच्चों ने अपने घर से पचास रुपये लाने का डिसाइड किया है। Each from their parents to buy extra food item to enjoy the picnic. Picnic को एंजॉय करने के लिए अपने पेरेंट्स से पैसे लाए हैं वो किस लिए, एक्स्ट्रा फूड आइटम्स खरीद कर पिकनिक पर एंजॉय करने के लिए। They have short listed some food item. उन्होंने बच्चों अब यहाँ पर कुछ फूड आइटम्स को शॉर्ट लिस्टेड किया है, it means सूची बनाई है उसकी। The price of these items is as below. तो बच्चों इन आइटम्स के जो मूल्य है वो इस तरीके से नीचे दिया गया है। तो बच्चों बनाना है कितने रुपए का, फाइव रुपीज़ का। फ्रूटी है टेन रुपीज़ की, चॉकलेट है कितने रुपीज़ की, फाइव रुपीज़ की, चिप्स हैं टेन रुपीज़ के, बिस्किट्स हैं टेन रुपीज़ के, एप्पल है फिफ्टीन रुपीज़ और आइसक्रीम है टेन रुपीज़ की। अब बच्चों यहाँ पर क्वेश्चन है write the serial number of item that you can buy for rupees fifty. अब बच्चों आप उन आइटम्स के सीरियल नंबर लिखेंगे जिन्हें आप फिफ्टी रुपीज़ में खरीद सकते हैं, क्योंकि बच्चों आप फिफ्टी रुपीज़ लेकर आए हैं घर से, तो बच्चों number one, two, four, six and seven number का आइटम आप खरीद सकते हैं। फर्स्ट नंबर का है बच्चों फाइव रुपीज़ का, सेकंड नंबर का है टेन रुपीज़ का, फोर नंबर का है टेन रुपीज़ का, सिक्स नंबर पर बच्चों कितने रुपीज़ का है फिफ्टीन का और सेवन नंबर का भी टेन रुपीज़ का है। आप इन्हें प्लस कर लेंगे, फाइव एंड टेन कितने होते हैं fifteen, plus ten twenty five, plus fifteen forty and plus ten fifty. तो बच्चों टोटल जो है कितने का है फिफ्टी रुपीज़ का। नेक्स्ट है write the serial number of items. अब बच्चों आपको उन आइटम्स का सीरियल नंबर लिखना है that you can buy for rupees forty five, जिन्हें आप पैंतालीस रुपीज़ में खरीद सकते हैं। तो बच्चों कौन कौन सी सीरियल नंबर के आइटम हैं, फर्स्ट थ्री फाइव सिक्स सेवन। तो बच्चों फर्स्ट सीरियल नंबर का जो आइटम है वो है फाइव रुपीज़ का, थर्ड है फाइव रुपीज़, फिफ्थ नंबर का है टेन रुपीज़ का, सिक्स नंबर का फिफ्टीन रुपीज़ का और सेवन नंबर का टेन रुपीज़ का। अब बच्चों आप इन्हें प्लस करके देख लेंगे, फोर्टी फाइव से ज़्यादा नहीं होने चाहिए। तो बच्चों five and five, ten and ten, twenty and fifteen, thirty five and ten, forty five. तो बच्चों कितना हो गया फोर्टी फाइव।
संस्कार शाला, the key to success is to focus on goals not on obstacles. सफलता की कुंजी अपने लक्ष्य पर फोकस करना है, ना कि बाधाओं पर। नेक्स्ट है फूड एंड ड्रिंक। तो बच्चों आज आप फूड और ड्रिंक में क्या लेंगे? Have sprout salad with your family. बच्चों आप अपने परिवार के साथ अंकुरित सलाद खाएंगे। एक्टिविटी में prepare a sprouts sandwich for your mother. बच्चों आप अपनी माँ के लिए अंकुरित सैंडविच बनाएंगे। तो बच्चों यहाँ पर अंकुरित चीज़ों का सैंडविच आपको कैसे बनाना है, तो बच्चों जैसे कि चना, राजमा, जिन्हें आप अंकुरित कर सकते हैं, उनके द्वारा आप सैंडविच तैयार करेंगे। गेम है बच्चों आंख मिचोली। Daily routine, include the following habits in your daily routine. दी गई हैबिट्स को आप अपने डेली रूटीन में इंक्लूड करेंगे। Begin your day by greeting your parents. अपने पेरेंट्स का अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। Brush your teeth twice a day. दिन में दो बार दांतों को ब्रश करें। टेक अ बाथ डेली, रोजाना नहाएं। Drink plenty of water and eat a balance diet. पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं और संतुलित आहार लें। अवॉइड टचिंग योर फेस, अपने चेहरे को छूने से बचें। And wash your hands frequently, और अपने हाथों को बार बार धोएं। Complete your homework on time, अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। Students, if you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.